नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल, पसंदीदा YouTube channel Sainik Welfare1 में, जो देता है आपको बेहद अच्छी जानकारी जो होती है आपके लिए फ़ायदेमंद। दोस्तों, मैं आपके लिए आज अच्छी जानकारी लेके आया हूं कि चुनावों के बाद में जो तीन राज्यों में जो चुनाव हुए हैं उनके असर को देखते हुए बीजेपी के ऊपर उसका क्या असर हुआ है, उस असर को देखते हुए लग रहा है कि केंद्र कर्मचारियों और उनके पेंशनरों को शायद फ़ायदा होने वाला है। तो आज की ताज़ा खबर है, चुनाव का हुआ असर, 7th Pay Commission चुनावी साल में सैलरी बढ़ना तय। तो दोस्तों चलो बढ़ते हैं न्यूज़ की तरफ। न्यूज़ की तरफ बढ़ने से पहले आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है, कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाएं ताकि मैं आपके साथ बना रहूं और आपको लेटेस्ट न्यूज़ देता रहूं। तो दोस्तों बढ़ते हैं न्यूज़ की तरफ। 7th Pay Commission चुनावी साल में सैलरी बढ़नी तय, यह है लेटेस्ट अपडेट। 7th Pay Commission अब केंद्र कर्मचारियों को उम्मीद है कि उनकी सैलरी को केंद्र सरकार बढ़ा देगी। पाँच साल पांच राज्यों में होने वाले चुनाव और आम चुनाव को देखते हुए कर्मचारियों की उम्मीद बढ़ गई है। केंद्र कर्मचारियों की मांग है कि उनकी न्यूनतम सैलरी को अट्ठारह हज़ार रुपये से बढ़ाकर छब्बीस हज़ार रुपये कर दिया जाए। 7th Pay Commission केंद्र सरकार के लाखों कर्मचारी अपनी सैलरी बढ़ने का इंतजार कर रहे हैं। केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए सातवां वेतन आयोग लागू कर दिया गया है, जिसके बाद केंद्र कर्मचारियों की न्यूनतम सैलरी अट्ठारह हज़ार अठारह हज़ार रुपये महीने हो गई है। वहीं फिटमेंट फैक्टर भी टू पॉइंट फाइव सेवन यानी कि दो दशमलव पाँच सात फीसदी कर दिया गया है। अब केंद्र कर्मचारियों की मांग है कि उनकी सैलरी को और बढ़ाया जाए। उनका कहना है कि ये सैलरी उनके खर्चे चलाने के लिए काफ़ी नहीं है, इससे सैलरी और बढ़ाई जाए। दरअसल पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव आने वाले हैं, इसके अलावा अगले साल आम चुनाव भी आने वाले हैं, इसलिए सरकार नहीं चाहेगी कि उसका वोट बैंक खराब हो। अब केंद्र कर्मचारियों को उम्मीद है कि उनकी सैलरी को केंद्र सरकार बढ़ा देगी। पांच राज्यों में आने वाले चुनाव और आम चुनाव को देखते हुए कर्मचारियों की उम्मीद बढ़ गई है। All India Audit and Account Association A I A के डी अकाउंट और former assistant secretary general Harishankar Tiwari ने जी बिजनेस को बताया है कि केंद्र सरकार अपने कर्मचारियों को कई तरह से इंक्रीमेंट दे चुकी है। सबसे ज़्यादा फिटमेंट फैक्टर सत्रह लेवल पर था, जो कि टू पॉइंट एट वन फीसदी तक था। इस लेवल पर अधिकारियों की बेसिक सैलरी दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये होती है। अब केंद्र कर्मचारियों की मांग है कि उनकी न्यूनतम सैलरी को अठारह हज़ार रुपये से बढ़ाकर छब्बीस हज़ार रुपये कर दिया जाए। वहीं फिटमेंट फैक्टर को दो पॉइंट पाँच सात फीसदी से बढ़ाकर तीन पॉइंट छः आठ फीसदी कर दिया जाए। आपको बता दें कि हाल ही में बिहार सरकार ने सरकारी कर्मचारियों की सैलरी बढ़ा दी थी। यहाँ सरकारी कर्मचारियों को करीब दो फीसदी डीए ज़्यादा मिलेगा। इतना ही नहीं, कर्मचारियों को यह डीए एक जुलाई दो हज़ार अठारह से दिया जाएगा। अब बिल्कुल अब कुल मिलाकर राज्य सरकार के कर्मचारियों को नौ फीसदी डीए हो गया है। इसके अलावा उड़ीसा सरकार ने अपने कर्मचारियों और पेंशनर्स का महंगाई भत्ता दो फीसदी बढ़ा दिया था।
इस बढ़ोतरी के साथ राज्य सरकार के कर्मचारियों का कुल डीए नौ फीसदी हो गया है। राज्य सरकार के कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए यह महंगाई भत्ता एक जुलाई 2018 से लागू होगा। राज्य सरकार के कर्मचारियों और पूरी तरह से सहायता प्राप्त निजी कॉलेजों के शिक्षकों और कर्मचारियों को इसका फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों, लगता है कि आने वाले चुनावों के जो असर हुए हैं उनसे 2019 में यदि बीजेपी सरकार को अपनी गवर्नमेंट लानी है तो सरकारी कर्मचारियों को शायद उनको नाराज़ नहीं करना चाहिए और उनको अच्छी पेंशन और अच्छी इनकम या अच्छी सैलरी देने का जो वादा किया है गवर्नमेंट ने वो पूरा करना चाहिए। तो दोस्तों, आपको जानकारी कैसी लगी कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर दबाएं ताकि मैं आपके साथ नई नई न्यूज़ बन के साथ बना रहूं और लेटेस्ट अपडेट आपको देता रहूं, सरकार की मांगें आप तक पहुंचाता रहूं और सरकार ने क्या क्या मांगे आपकी स्वीकार करी आप तक पहुंचाता रहूं। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।